Hello students, welcome to drawing support channel, आज हमारा ट्रोपिक है, draw a common tangent to two circle, दो circle draw करेंगे and a common tangent draw करेंगे, जो circle draw करेंगे of different radius, same radius का नहीं होगा, different radius का होगा, एक circle का radius होगा 4 cm and दूसरा circle का radius होगा 2.5 cm तो देखिए, सबसे पहले दो पॉइंट लेते हैं, यह है, point O and next, यह है, point P, यह दो पॉइंट लिया हैं, अभी एक circle draw करेंगे, 4 cm रेडियास लेके, तो देखिए, scale से 4 cm रेडियास को लेना है, तो देखिए, यह 4 cm measurement को scale से लेना है and ओ, point P, pencil compass को बिठाना है and एक circle draw करना है, तो देखिए and next, दूसरा circle का radius है, 2.5 cm, तो देखिए, scale से 2.5 cm measurement को लेना है, तो देखिए, यह 2.5 cm measurement को लेके, P, point पे pencil compass को बिठाना है, P, point पे pencil compass को बिठाना है, एक circle draw करना है, तो यह 2 circle है, यह circle का radius है, 4 cm and यह circle का radius है, 2.5 cm, अभी यह O, point and P, point यह 2 point को touch करते हुए, एक line draw करना है, तो देखिए and next, यह O, P, line को bisect करेंगे, तो bisect करने के लिए, O, point पे pencil compass को बिठाना है and आधा से ज़्यादा measurement लेके, एक cut इधर and दूसरा cut इधर लगाना है and next, यह measurement को change नहीं करना है, P, point पे pencil compass को बिठा के, एक arc इधर and दूसरा arc इधर draw करना है and देखिए students, यह दो intersecting point मिला, यह दो intersecting point को मिलाते हुए, एक line draw करना है and देखिए, यहाँ पे एक point मिला, यह है, point Q यह है, point Q, आभी इसका naming कर देते हैं, यह है, point R and यह, point S आभी, पी point से लेकर, एस point तक यह distance को मिजर करना है, तो देखिए, पी point से लेकर, एस point तक, यह distance को मिजर करके, यह distance को मिजर करके, आर्क point पे pencil compass को बीचाना है, and एक arc ड्रा करना है, and next Q point पे pencil compass को बीचाना है, and Q point से लेकर, ओ point तक, Q point से लेकर, ओ point तक, यह distance को मिजर करना है, and एक arc ड्रा करना है, and next, O point, and A point, इसका naming कर देते हैं, यह है, point T, अभी O point, and T point, O point से लेकर, T point तक, यह distance को मिजर करना है, यह distance को मिजर करके, एक arc इधर ड्रा करना है, and next, यह point, and O point, यह दो point को मिलाते हुए, एक line ड्रा करना है, तो देखिए, इसका naming कर देते हैं, यह है, A, and यह point B, B, अभी, point P, and point A, यह A point, and P point, यह दो point को मिलाते हुए, एक line ड्रा करना है, ठीक है, and next, A point से लेकर P point तक, यह distance को मिजर करना है, ये पॉइंट से लेकर P पॉइंट तक ये डिस्टन्स को मेजर करके देखिए ये पॉइंट से लेकर P पॉइंट तक ये डिस्टन्स को मेजर करना है देखिए ये डिस्टन्स को मेजर करके B पॉइंट पे पेंसिल कमपस को बीछाना है एंड ये सरकल के उपर एक आर्क ड्रा करना है ये जो पॉइंट मिला ये है पॉइंट सी अभी पॉइंट सी और पॉइंट पी ये दो पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन ड्रा करना है नेक्स्ट देखिए, पॉइंट C एंड पॉइंट B, ये दो पॉइंट को मिलाते हुए, एक लाइन ड्रॉ करना है, इसका नेमिंग कर देते हैं, E and F, ये जो E F, ये जो लाइन है, ये है, ये दो सर्केल का, ये नमबर वन और नमबर टू, ये दोनों सर्केल का एक कॉमोन टैंजेंट है, देखिए, ये E F लाइन, ये दो सर्केल का एक कॉमोन टैंजेंट है, ठीक है? So, thank you students, अगर वीडियो आच्छा लागे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देजिएगा.